हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करने वाले इस वीडियो के माध्यम से iti merit list 2021 की। जैसे कि आप सभी को मालूम है, प्रथम मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है, सेकेंड लिस्ट का ITI छात्रों का इंतजार है। तो जो सेकेंड लिस्ट आने वाली है, कब आने वाली है और उस लिस्ट में किन छात्रों का नाम होगा, जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से क्लियरली जानकारी देने वाला हूँ। तो जितने भी छात्र ITI के इस समय एडमिशन लेने वाले हैं ITI में, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, पूरी जानकारी लीजिएगा। और यदि आपका ITI का एडमिशन स्टार्ट हो जाता है तो स्कॉलरशिप कब भरा जाएगा, पूरी जानकारी आपको डिटेल्स में देने वाले हैं। तो कंप्लीट देखिएगा और वीडियो पर लाइक एक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जैसे कि साथियों आप सभी को मालूम है, ITI का जो एडमिशन का प्रथम मेरिट लिस्ट जारी किया गया था, उसमें जो आपका डेट एक बढ़ाया गया था, जो पहले 16 था लेकिन बाद में उसको 18 कर दिया गया कि जो ITI का प्रथम लिस्ट जारी किया गया है उसमें जो छात्रों का नाम आया है या छात्राओं का नाम आया है वो जो एडमिशन ले सकते हैं 19 सितंबर, ठीक है, सॉरी 18 सितंबर तक उसमें डेट किया गया था। पहले 16 था लेकिन बाद में उसे 18 सितंबर कर दिया गया था। तो 18 सितंबर दोस्तों फाइनली ख़त्म हो चुका है। और एक बात ध्यान रखिएगा, जिन छात्रों का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया था और उन्होंने यहाँ पर एडमिशन नहीं लिया, जो भी उनको कॉलेज मिला था, चाहे वो प्राइवेट कॉलेज मिला था या गवर्नमेंट कॉलेज मिला था, लेकिन वो किसी कारण, कोई भी रीज़न आप बता सकते, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा सेकेंड जब मेरिट लिस्ट आएगा या आपका, तो उसमें आपका नाम नहीं रहेगा। आप सोच रहे होंगे कैसे, ऐसा क्यों हो सकता है, हमने तो ITI में एडमिशन नहीं लिया, प्रथम मेरिट लिस्ट में नाम भी आया था, हमने नहीं लिया क्योंकि हमें कॉलेज ही प्राइवेट मिला था, हम गवर्नमेंट के लिए फॉर्म को फिलअप किए थे, या हमें ट्रेड ये मिला था, ये मिला था, जो कि हमने सेकेंड लिस्ट का इंतज़ार करें तो हमारा उसमें भी नाम आना चाहिए। तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं होता है, हर साल की भांति साल भी आपका वैसा ही रहेगा। पहले क्या होता था कि ITI में जब आपका नहीं आता था तो दूसरे में आ जाता था, लेकिन यहाँ पर अब थोड़ी सी प्रक्रिया चेंज इसकी हो चुकी है। जिनका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया है उनका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा। और फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आपको ये दिक्कत है कि ITI में हमें कॉलेज गवर्नमेंट के लिए फिलअप किया था, प्राइवेट मिला है, तो हमको सेकेंड लिस्ट में नाम आएगा। तो देखिए उसमें बदलने के लिए भी प्रक्रिया रखी गई थी, जो कि मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से जानकारी भी दिया था कि यदि आप अपने कॉलेज से संतुष्ट नहीं है, मतलब कि गवर्नमेंट कॉलेज के लिए फिल किए थे फॉर्म और प्राइवेट कॉलेज मिला है, आप संतुष्ट नहीं है तो आप चेंज करा सकते हैं, या आप ट्रेड अलग करना चाहते हैं, आपको अलग ट्रेड मिला है तो आप चेंज करा सकते हैं। मैं इसके लिए आपको विधिवत जानकारी भी दिया था, जो कि चैनल पे अपलोड है, वीडियो देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि जो सेकेंड मेरिट लिस्ट है वो कब आएगी और इसमें किन छात्रों का नाम होगा। देखिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो बना है वो काफ़ी हाई मेरिट बना है, ठीक है, तो सेकेंड जो आपका रहेगा उससे थोड़ा सा लो ही रहेगा। मतलब कि जितने भी छात्रों को ये उम्मीद था कि हमें फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आना चाहिए था, हमारा मेरिट लिस्ट था, तो उन्हीं का सेकेंड में आएगा।
बाकी यहाँ पर चार मेरिट लिस्ट निकाली जाती है, ध्यान से सुन लीजिएगा। पहला जो मेरिट लिस्ट निकाला जाता है जिसमें ज़्यादातर जिनका परसेंटेज रहता है, हाई परसेंटेज जो रहता है, उनका नाम आता है। और सेकंड जो आपका मेरिट लिस्ट बनता है उसमें जो होता है इनसे फर्स्ट वालों से थोड़ा सा लो में बनता है। और जो थर्ड आता है इसमें आपका जितना कम रहता है उतना बनता है। और यदि फोर्थ की बात करें तो फोर्थ जो आपका आता है कॉलेज की तरफ से आता है, मतलब जिन कॉलेजों में ITI का जो भी ट्रेड का सीट खाली है तो उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं, बशर्ते उसका नियम और कुछ यहाँ पर शर्तें होती हैं जो कि जब फोर्थ मेरिट लिस्ट जारी किया जाता है तो उस समय उसको पूरी जानकारी दी जाती है। कुछ गाइडलाइन भी होते हैं जो कि उसके पालन करते हुए आपको ITI में एडमिशन लेना पड़ता है। गवर्नमेंट भी कॉलेज मिल सकता है, प्राइवेट भी कॉलेज मिल सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं, लेकिन आपको कॉलेज से संपर्क करना पड़ता है। संपर्क कैसे करना है उसके लिए वहाँ पर एक लिस्ट जारी की जाती है कि इस कॉलेज में इतने सीट खाली है, आप वहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो लिस्ट अभी जारी नहीं की गई है, फोर्थ लिस्ट जब भी जारी की जाएगी मैं आपको जानकारी जरूर दूंगा। यदि आप मेरे चैनल के माध्यम से जुड़े हुए होंगे तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज भी मिल जाएगा और आप फोर्थ लिस्ट में नाम आएंगे फिर भी आपको कॉलेज मिल जाएगा। यदि आप इस तरह की जानकारी चाहते हैं तो नीचे आपको एक रेड कलर का बटन मिल जाएगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिएगा। जो आपका सेकंड मेरिट लिस्ट जारी किया जाने वाला है वो आपका जारी किया जाने वाला है 21 या 22 तारीख को जारी किया जाएगा, क्योंकि जो ITI का एडमिशन का जो प्रोसेस है वो समाप्त हो गया है, जो कि 18 तक ही था और आज आपका 19 तारीख हो चुका है, तो आपका 20 या 21 22 हम कह सकते हैं कि आ जाएगा, ठीक है। इससे ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा क्योंकि जो है आपका स्कॉलरशिप की भी प्रक्रिया जल्दी शुरू होने वाली है, तो इस तरह आपका ज़्यादा समय नहीं लगेगा। जो ITI के छात्र एडमिशन लेंगे उनका स्कॉलरशिप भी भरना है, फिर ट्रेनिंग वेरिफिकेशन करना है, पूरा प्रोसेस करना है, तो ये जल्दी जल्दी प्रक्रिया स्टार्ट हो गई। तो यदि आप इस तरह की जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।